हेलो हाय बच्चों, welcome back to my channel begin Niraj. और मैं आपके क्वेश्चंस लेकर आई हूँ EQUILIBRIUM के। तो आपको क्या है, इसमें सारे जो क्वेश्चंस होंगे आपके फार्मूला बेस्ड होंगे, दैट्स आपको फार्मूला पुट करना है एंड then आपको आंसर मिल जाएगा। ओके, अभी क्या है, आपको स्टार्ट करना है फर्स्ट क्वेश्चन के साथ में, तो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। लेट्स डू क्विक रिकैप। मैं आपको बता दे रही हूँ, आपका जो लास्ट लेक्चर था वो था आपका मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट का। तो आपको कैसे क्वेश्चंस लगे मुझे ज़रूर बताएं आप। और उसमें सारे क्वेश्चंस आपके लेवल के थे, एक भी क्वेश्चन आपसे लेवल से हटना नहीं था। अगर आप एक बार अपनी एनसीईआरटी से गो थ्रू हो लेते हो ना तो दैट्स इट, आपके लिए वो काफ़ी है। एनसीईआरटी आपको देखना है, एनसीईआरटी उससे गो थ्रू हो जाएगा करो एक बार, उसके बाद में मेरे क्वेश्चंस लगा ले हो आप। तो लगाने के बाद में आपको कोई भी ऐसा नहीं लगेगा कि कोई भी सिलेबस से आउट ऑफ सिलेबस जा रहा है आपका क्वेश्चन। तो हम फर्स्ट क्वेश्चन के साथ में स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, let's do start our video. तो देखो, what is the relation between K C and K P for the reaction P C L five, इसमें पी सी एल थ्री में टूटा है और सी एल टू में टूटा है। तो इसमें पूछा है K C and K P relation पूछा है इसमें। तो आपको एज यू नो ऑलवेज आप जानते हो, एज यू नो ऑलरेडी कि आपका जो के पी और के सी का रिलेशन होता है बेटा वो ये होता है के सी आर टी और इस पे डेल्टा एन। अब ये डेल्टा एन क्या होता है, डेल्टा एन मैं बता दे रही हूँ आपको डेल्टा एन है क्या एक्चुअली में। डेल्टा एन होता है बेटा गैसियस गैसियस जो मोल्स होते हैं वो गैसियस मोल्स ही लेने हैं आपको, सिर्फ सॉलिड वगैरह नहीं लेने हैं ना लिक्विड लेने हैं, गैसियस मोल लेने हैं। तो product gaseous mole, product gaseous mole, gaseous mole मैं शॉर्ट में लिख दे रही हूँ, माइनस रिएक्टेंट गैसियस मोल, ठीक है, जी एस। तो आपके यही मोल लेने हैं डेल्टा एन जी में, ऐसा ये होता है डेल्टा एन जी, ठीक है, एन या फिर एन जी। तो गैसियस मोल लेने, एन जी इसलिए लिख देते हैं क्योंकि यहाँ पे हमें सिर्फ गैसियस मोल्स लेने हैं, ओनली ऑन, ना सॉलिड लेने हैं ना लिक्विड लेने हैं। अब जैसे देखिए इसमें क्या है, सारी मोल के जो क्या है गैसियस मॉलिक्यूल हैं, देखिए है, दिख रहा है आपको, सी एल टू गैस है, पी सी एल थ्री गैस है और पी सी एल फाइव गैस है, तो सारी गैसियस मॉलिक्यूल है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, क्या करना है आपको, डेल्टा एन जी की वैल्यू निकालनी है। तो डेल्टा एन जी की वैल्यू अगर हम निकालेंगे तो क्या निकलेगा, देखो आपको सबसे पहले प्रोडक्ट के मोल लेने हैं। तो प्रोडक्ट के मोल कितने हैं, एक और दो, तो दो कितने हैं, पी सी एल थ्री है और सी एल टू है, तो दो आपके प्रोडक्ट मोल हैं, माइनस आपका एक रिएक्टेंट मोल है पी सी एल फाइव ओनली, तो आपका कितना आ रहा है, वन आ रहा है। तो इसमें अगर हम फॉर्मूले में पुट करेंगे तो कैसे करेंगे, फॉर्मूले में पुट करना है हमें। देन बेटा आपका जो फार्मूला हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, देखिए फार्मूला मैं बताती हूँ आपको। तो K P equals to K C R T, और जो आपकी वैल्यू डेल्टा एन की वो क्या आई है आपकी वन आई है। तो इसमें जो सीधा सीधा आपका फॉर्मूला हो जाएगा वो हो जाएगा K P equals to K C into R T delta N G, ठीक है। तो आपका फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ लेते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what happen to the EQUILIBRIUM constant when a catalyst is added. तो आप कैटलिस्ट को ऐड करते हो अगर EQUILIBRIUM कांस्टेंट में तो आपका क्या चेंजेस मिलते हैं आपको? तो इसमें बेटा अनचेंज होगा अनचेंज होगा या फिर चेंज होगा या फिर लेस चेंज होगा या फिर नॉट होगा। तो इसमें कोई भी चेंज नहीं आता है, वो अनचेंज रहेगा तो आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका what is the P H of point zero zero two M H V R तो इसमें पी एच पूछा है उन्होंने कि कितना पी एच होगा इसका point zero zero two M H V R का। तो इसमें से आपको कैसे निकालना, देखो ऐसे अगर निकालेंगे हम, देखो two into ten to the power minus three minus three ये आ गया। उसके बाद में आपको क्या करना है, अब ये माइनस थ्री आगे आ जाएंगे और टू की वैल्यू आ जाएगी। जैसे आप निकालेंगे P H equals to minus equals to minus log और ये टू की वैल्यू रख लो यहाँ पे ten to the power minus three. Okay, इसे कैसे लॉग को कैसे सॉल्व करते हैं, ऐसे सॉल्व करते हैं कि थ्री आपको आगे लेके आना है तो आपकी वैल्यू हो जाएगी, देखिए P H equals to three आगे आ जाएगा, लॉग टू हो जाएगा, ठीक है। और थ्री ये है और लॉग टू की वैल्यू होती है बेटा three point point zero three one zero, ठीक है, पॉइंट थ्री ज़ीरो वन। एक मिनट रुकिए, मैं बताती हूँ दोबारा से, मैं कंफ्यूज हो रही हूँ थोड़ा सा वैल्यू में। देखिए वैल्यू होती है आपकी लॉग टू की, मैं दोबारा से लिखती हूँ आपके लिए, यहाँ पे थ्री तो है ही, लॉग टू की वैल्यू होती है बेटा आपकी point three zero one zero. तो आपका अप्रॉक्स कितना आ जाएगा, आपका अप्रॉक्स आ जाएगा, आपका आंसर जो है वो आ जाएगा two point seven, two point seven आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आपका जो सेकंड क्वेश्चन, सेकंड ऑप्शन है वो आपका सही हो जाएगा two point seven. Okay, next question है आपका, tell if the solutions are acidic, basic और न्यूट्रल, ठीक है। इसमें से आपको बताना है कि एसिडिक सोल्यूशन कौन सा होगा, बेसिक सोल्यूशन कौन सा होगा और न्यूट्रल सोल्यूशन कौन से कौन से होंगे। तो आपका जो एग्जाम्पल है वो दे रखे हैं उन्होंने N A C L, K B R, N A C N, N A O H, H two S O four, N A N O two, N H four, N O three और के एफ। इसमें से आपको न्यूट्रल और बेसिक और एसिडिक बताना है आपको। तो देखो आपको पता है जैसे कि देखिए एसिडिक आपका ये तो न्यूट्रल होता है एन ए सी एल, ठीक है। उसके बाद में एसिडिक आपका H two S O four होता है, फिर बेसिक आपका ये भी होता है, देखिए बेसिक ये भी होता है एन ए ओ एच, ठीक है। उसके बाद में आपका जो इसका जो आंसर हो जाएंगे वो कैसे कैसे हो जाएंगे, देखिए एसिडिक क्या होगा आपका, एसिडिक हो जाएगा आपका, देखिए मैं ए लिख दे रही हूँ यहाँ पे, एसिडिक आपके हो जाएंगे H two S O four, okay, H two S O four. Then उसके बाद में आपका हो जाएगा N H four N O three, ठीक है, ये आपके एसिडिक हो गए। Then आपके बेसिक है तो बेसिक कौन से कौन से हो जाएंगे, बेसिक आपको हो जाएंगे N A C N, N A C N, then आपके हो जाएंगे एन ए ओ एच, ये बेसिक ही होता है एन ए ओ एच, आपको पता है ओ एच रिलीज होता है। Then फिर उसके बाद में आपका हो जाएगा N A N O two, तो ये आपके बेसिक हो गए। Then आपका क्या है, न्यूट्रल है, तो न्यूट्रल जो बाकी बचे हैं वो न्यूट्रल हो जाएंगे सारे, आपको पता है। तो न्यूट्रल कौन से कौन से हैं आप बताइए मुझे, एन ए सी एल और के बी आर बचे हुए हैं, तो एन ए सी एल और के बी आर आपके न्यूट्रल हो जाएंगे। तो ऐसे आपको क्या है देखना है, आपको ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि आपसे कि एसिडिक कौन है, बेसिक कौन है, न्यूट्रल कौन है, तो ये आपका EQUILIBRIUM का पार्ट है, तो पूछ सकते हैं वो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ लेते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए fifth question, sequence the following in increase order of pH, K N O three aqueous है, ठीक है। उसके बाद में C six H five C double O N H four, उसके बाद में ये भी एक्वस है। उसके बाद में फिर है, अ, N H four C L aqueous है। Then आपका C H three C double O N A aqueous. तो इसमें आपको पूछा है इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछा है पी एच का, तो किस किस का पी एच जो इंक्रीजिंग ऑर्डर में बताना है आपको। तो सबसे पहले आपका जो इंक्रीजिंग ऑर्डर होगा वो होगा आपका N H four C L का। Then उसके बाद में आपका आ जाएगा C six H five C double O N H four, उसके बाद में आपका आ जाएगा के एन ओ थ्री, उसके बाद में आपका आ जाएगा C H three C double O N E. तो आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है वो आपका सही हो जाएगा। आ, उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, when will the ice water system in EQUILIBRIUM. तो अगर हम आइस वाटर सिस्टम को किस में रखते हैं, EQUILIBRIUM में रखते हैं, तो किस टेम्परेचर पे आपको रखना पड़ेगा? तो वो टेम्परेचर होता है बेटा आपका, आ, टू सेवेंटी थ्री केल्विन। तो आपका जो फोर्थ ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। ओके, then आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है when does a reversible reaction become an irreversible reaction. तो आपकी जो रिवर्सिबल रिएक्शन है वो इरिवर्सिबल कब होती है, कब होगी, या फिर ऐसे बोल सकते हो आप, ठीक है। तो वो कब होती है आप बताइए। When gas escape through an open system, when gas escape through a close system, when gas escape through an insulated system, when none of these, none of the above. तो आपका जो ऑप्शन है वो सही है बेटा फर्स्ट, जब आपकी जो गैस है वो एस्केप होती है ओपन सिस्टम में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका eighth, the boiling point of liquid depend on which factor. जो आपका बॉइलिंग पॉइंट होता है लिक्विड का वो किस पे डिपेंड करता है, किस फैक्टर पे डिपेंड करता है बॉइलिंग पॉइंट लिक्विड का? तो वो आपका बताइए, ऑप्शन आपके दे रखे हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर, अम, आपका सिस्टम प्रेशर, उसके बाद में आपका है बॉडी प्रेशर, उसके बाद में नन ऑफ these. तो आपका जो लिक्विड डिपेंड करता है फैक्टर पे बॉइलिंग पॉइंट का, तो वो डिपेंड करता है बेटा आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे। ओके, अगर आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर, अ, बॉइलिंग पॉइंट है लिक्विड का तो उस पर डिपेंड करेगा, वो फैक्टर एक आपका, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्थ, नाइन्थ क्वेश्चन में बोल रहे हैं वो the EQUILIBRIUM constant for the reaction S O three, S O two और half O two gas is, ठीक है। तो आपका जो EQUILIBRIUM कांस्टेंट कितना दे रखा है, पॉइंट वन एट दे रखा है एट नाइन हंड्रेड केल्विन पे। What will the EQUILIBRIUM constant for the reaction S O three. अब ये जो न्यू रिएक्शन है उसके लिए उन्होंने EQUILIBRIUM कांस्टेंट पूछा है। तो अगर मैं सॉल्व करूँगी तो टाइम लग जाएगा, इसमें मैं आपको डायरेक्टली ऑप्शन बता दे रही हूँ। आपका जो ऑप्शन है वो आपका फर्स्ट ऑप्शन सही है के इक्वल्स टू जो आपका EQUILIBRIUM कांस्टेंट है five point double five, five point five five आपका आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका last but not the least, calculate the pH of one into ten to the power minus eight M solution of H C L. तो इसका आपको क्या करना है, इसका आपको कैलकुलेट करना है पी एच।
ओके, किसका? एच सी एल का। तो मैं आपको एक चीज़ बता दे रही हूँ कि एच सी एल का हम कैलकुलेट करते हैं तो ओनली ऑन सिर्फ इसकी वैल्यू नहीं लेते हैं, इसमें हम प्लस वाटर और ले लेते हैं, ठीक है। वाटर का जो पी एच होता है वो ले लेते हैं। तो इसका वैल्यू क्या है, one into ten to the power minus eight plus आपका हो जाएगा ten to the power minus seven. तो आपको वाटर का जो पीएच है वो और आपको ऐड करना है इसमें, उसके बाद में आपको फर्दर आंसर को निकालना है। तो आपको जो आंसर आएगा बेटा वो अप्रॉक्स आएगा सिक्स पॉइंट नाइन एट की समथिंग। तो आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। देन अगर आपको कोई भी जैसे, अम, कोई भी आपको क्वेरी हो तो मेरे से ज़रूर पूछ सकती हो। You can ask anything you want, I will answer all your questions. Okay, तो मैं कोशिश करूँगी आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर दे सकूँ, और अगर आपको अच्छे लगते हैं क्वेश्चन तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। Bye, thank you so much for watching.